atique ahmed और उनके परिवार पर कानूनी शिकंजे का असर उनके पालतू कुत्तों पर भी देखने को मिल रहा है।
आपके टीवी स्क्रीन पर जो पिंजरा नजर आ रहा है उसमें अब 2 ही कुत्ते नजर आ रहे हैं। इसमें कल 3 कुत्ते थे, लेकिन अब atique ahmed के एक और कुत्ते टाइगर की मौत हो गई। कुत्तों की मौत के बाद नगर निगम की टीम रेस्क्यू के लिए पहुंची और शव को अपने साथ ले गई। दोनों मृत कुत्ते विदेशी नस्ल के थे। अतीक के इन कुत्तों को न तो खाना नसीब हो रहा है और न ही कोई पानी देने को तैयार है। ऐसे में भोजन के अभाव में अब तक 2 दिन में 2 कुत्तों की मौत हो चुकी है। atique ahmed के पास ग्रेट डेन नस्ल के 5 कुत्ते थे, जिनमें बाकी बच्चे कुत्तों की भी हालत बिगड़ गई है। ये कुत्ते भी भूखे प्यासे हैं। पुलिसिया कार्रवाई के डर से मोहल्ले पड़ोस के लोग भी इन कुत्तों को खाना पानी देने से कतरा रहे हैं। पिछले कई दिनों से इनको खाना पानी नहीं मिल रहा है। माफिया atique ahmed के करीबी भी कार्रवाई के डर से उसके चकी आवास पर फटकना नहीं चाहते हैं। घर में काम करने वाले कर्मचारी भी गायब हो गए हैं,
umesh pal शूटआउट कांड में ABP Ganga की पड़ताल में बड़ा खुलासा हुआ है। umesh pal की राजनीतिक महत्वाकांक्षा विधायक बनने की थी।
जिसके लिए umesh pal ने भाजपा का दामन छोड़ समाजवादी पार्टी की सदस्यता ले ली थी। ABP Ganga के पास umesh pal की सपा सदस्यता लेते हुए एक्सक्लूसिव तस्वीरें भी हैं। तस्वीरें 20 फरवरी 2021 की हैं, जिसकी पुष्टि समाजवादी पार्टी के नेता राम सुमेर पाल ने की है।
umesh pal को लेकर राष्ट्रीय अध्यक्ष मिलाने गया तो हमारे साथ में राम अवध पाल थे। राम अवध पाल थे जो समाजवादी पार्टी के जिला सचिव हैं। राष्ट्रीय अध्यक्ष को उन्होंने राधा कृष्ण की फोटो सौंपा और मेरे द्वारा उनको एक चांदी का मुकुट पहनाया गया।
umesh pal prayagraj की फाफामऊ सीट से समाजवादी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ना चाहता था, इसलिए विधानसभा चुनाव के लगभग 8 महीने पहले वो भाजपा छोड़कर समाजवादी पार्टी में शामिल हो गया था। उमेश के परिवार ने दावा किया है कि इसी फाफामऊ सीट की टिकट के लिए umesh pal ने किसी सपा नेता को 20 लाख रुपए दिए थे। हालांकि ये रुपए पार्टी फंड में डोनेशन के तौर पर जमा कराने के नाम पर लिए गए थे और टिकट पाने के लिए उसने पार्टी के कई नेताओं से जमकर पैरवी भी करवाई थी।
राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा मेहनत करो, मैं विश्वास दिलाता हूं कि तुम्हें टिकट दूंगा। लेकिन अब कारण क्या था जो टिकट नहीं मिला, नहीं, लेकिन डोनेशन कोई नहीं, एक पैसे का डोनेशन नहीं।
सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव 2 दिनों के गुजरात दौरे पर हैं। पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक से पहले अखिलेश का गुजरात दौरा अहम माना जा रहा है।
गुजरात से आई इस तस्वीर में सियासत की कई संभावनाओं को देखा जा रहा है। ये तस्वीर भाजपा का गढ़ कहे जाने वाले गुजरात से आई है, जहां अखिलेश यादव और पूर्व मुख्यमंत्री शंकर सिंह वाघेला की मुलाकात हुई। वैसे तो अखिलेश यादव गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री शंकर सिंह वाघेला के पारिवारिक कार्यक्रम में शरीक होने पहुंचे थे, लेकिन गुजरात में बीजेपी की पहली सरकार से बगावत करने वाले शंकर सिंह वाघेला से अखिलेश की मुलाकात के सियासी मायने निकाले जा रहे हैं। अखिलेश के गुजरात दौरे से बेफिक्र बीजेपी का मानना है कि विपक्ष चाहे जितनी गोलबंदी कर ले, देश की जनता भाजपा और मोदी योगी के साथ है।
uttarpradesh के दो लड़के, बुआ बबुआ, सबको एक होते तो उत्तर प्रदेश वासियों ने बड़े करीब से देखा है। इससे ज़्यादा क्या घेराबंदी अब कर पाएंगे? उन्होंने बहुत घेराबंदी की, लेकिन उत्तर प्रदेश के भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने और उत्तर प्रदेश की जनता ने भारतीय जनता पार्टी को चुना है।
दरअसल समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक 17 से 19 मार्च तक कोलकाता में होनी है। उससे पहले अखिलेश यादव अलग अलग राज्यों का दौरा कर रहे हैं। माना जा रहा है कि थर्ड फ्रंट को लेकर अखिलेश यादव विपक्षी दलों के नेताओं को साथ लाने में जुटे हैं।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।